दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगी अहोई अष्टमी की कथा सुनाऊंगी मैं आज आपको। इसको व्रत वाले दिन ज़रूर ही पढ़ना चाहिए, पूजा के समय पढ़ना चाहिए। इस बार Ahoi Ashtami बृहस्पतिवार को मनाई जाएगी, 28 अक्टूबर को 2021 को। पूजा करने के बाद इस कथा को पढ़ें। ये कथा इस प्रकार है। इस कथा के अनुसार diwali के मौके पर घर को लीपने के लिए एक साहूकार की 7 बहुएं मिट्टी लाने के लिए जंगल में गईं, तो उनके साथ उनकी ननद भी चली आई। साहूकार की बेटी जिस जगह मिट्टी खोद रही थी उसी जगह स्याहू माता अपने बच्चों के साथ रहती थीं। मिट्टी खोदते वक्त लड़की की खुरपी से स्याहू का एक बच्चा मर गया। इसलिए जब भी साहूकार की इस बेटी के बच्चे होते थे तो वो 7 दिन के भीतर ही मर जाते थे। एक एक करके 7 बच्चों की मौत हो गई। जब 7 बच्चे उसके ख़त्म हो गए तो लड़की ने पंडित जी से बात करी और इसका कारण पूछा कि मेरे बच्चे ऐसे पैदा होने के बाद ही मर जाते हैं। तब पंडित जी ने उनको बताया कि अनजाने में उनसे जो पाप हुआ है उसका ये नतीजा है। पंडित जी ने लड़की को अहोई अष्टमी का व्रत और pujan करने के लिए कहा। इसके बाद साहूकार की पुत्री ने कृष्ण पक्ष की अष्टमी को अहोई माता का व्रत रखा और पूजा करी। बाद में अहोई माता की उस पर कृपा हुई और उसकी सभी मृत संतानों को जीवित कर दिया। तब से सभी महिलाएं अपनी संतान की लंबी आयु वे सुख समृद्धि के लिए अहोई माता का व्रत करने लगीं और अहोई माता का व्रत करने से संतान के लिए सुख, शांति और समृद्धि और लंबी आयु प्राप्त होती है। तो ये थी अहोई माता की व्रत की कथा और इसको व्रत के दिन ज़रूर पढ़ें। धन्यवाद।